मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. मुम्ब्रा कौसा में कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ते ही जा रही है और 15 मई को मुम्ब्रा कौसा, कादर पैलेस, मुम्ब्रा देवी रोड और अन्य जगहों में 16 नए मामले सामने आए हैं, यानी कि अब तक कुल संख्या बढ़कर मुम्ब्रा प्रभाग समिति की 153 तक पहुंच गई है। वहीं अब बात करते हैं मुम्ब्रा के शिवाजी नगर की, जहां शिवाजी नगर में खबर सामने आई है कि दो पुलिसकर्मियों के साथ कुछ लोगों का विवाद हो गया है, जिसके बाद मुम्ब्रा पुलिस स्टेशन के सीनियर इंस्पेक्टर कन्हैया थोरात अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंच गए। दरअसल शिवाजी नगर में काफ़ी भीड़ थी क्योंकि लोग इफ्तारी की खरीदारी कर रहे थे। हालांकि इफ्तारी और सब्जी की खरीदारी के लिए प्रशासन ने सुबह 3 बजे से दोपहर 12 बजे तक का समय दिया है। इसके बावजूद लोग गलियों में शाम को मार्केट लगा देते हैं और इसकी वजह से काफ़ी भीड़ भी हो रही है। इसी तरह से Mumbra shivaji nagar में भी शाम को 6 से 6:30 बजे के बीच Mumbra police के दो पुलिसकर्मी शिवाजी नगर पहुंचे और भीड़ को हटाने लगे। इसी दौरान पुलिस वालों ने लोगों को हटाने के लिए काफ़ी समझाया बुझाया, लेकिन भीड़ जब हटने को राज़ी नहीं हुई तो फिर उसके बाद पुलिस वालों ने थोड़ा बल प्रयोग किया, यानी कि डंडे मारकर लोगों को हटाना शुरू कर दिया। मगर उसी भीड़ में एक कम दिमाग यानी मंद बुद्धि का लड़का था जिसका नाम दानिश है। पुलिस वालों ने इस मंद बुद्धि लड़के दानिश को भी मार दिया, जिसके बाद गली के कुछ लोग और इस मंद बुद्धि लड़के दानिश की बहन अंजुम सैयद और पुलिस वालों से कहा सुनी भी हुई। हालांकि पुलिस का कहना है कि इनके साथ झड़प भी हुई, बाइक की चाबी निकालकर फेंक दिया गया और इन्हें पत्थर फेंककर मारने की कोशिश भी की गई। जैसे ही घटना की जानकारी Mumbra police को लगी, मौके पर Mumbra police दल बल के साथ पहुंच गई और भीड़ को वहां से हटाया गया। इस दौरान दानिश की बहन अंजुम सैयद और पुलिस टीम के साथ दोबारा कहा सुनी हुई। अंजुम सैयद का कहना था कि पुलिस ने कम दिमाग के लड़के को आखिर क्यों मारा, मगर वहीं पुलिस का कहना है कि भीड़ ज़्यादा थी और भगदड़ मची, सभी को मार के हटाया गया। किसी को ये नहीं मालूम था कि ये लड़का मंद बुद्धि का है। और वहीं पुलिस का ये भी कहना है कि जब सुबह मार्केट लगती है तो शाम में मार्केट क्यों लगाते हैं, इसीलिए मजबूरी पर कार्रवाई करना पड़ता है। आखिर पुलिस दानिश की बहन अंजुम सैयद को पुलिस स्टेशन ले गई और अंजुम सैयद और उनके पति फारूक सैयद मुम्ब्रा के शिवाजी नगर में ही रहते हैं। फारूक सैयद ने बताया कि जो लोग पुलिस से उलझ रहे थे वो Shivajinagar के रहने वाले नहीं थे। बहरहाल इस पूरे मामले में फारूक सैयद ने क्या कहा है।
क्या नाम है आपका?
फारूक सैयद।
अच्छा, क्या हुआ था वहाँ पर Shivajinagar में, क्या पूरी घटना हुई थी?
भागम दौड़ी हुई थी Shivajinagar में, पुलिस आई थी तो कैसा पुलिस वाले ने इस बच्चे को डंडा मारा, तो इसकी बहन घर पे थी, तो इसकी बहन घर पे नीचे से उतर के गर्मा गर्मी में बात करी, तो उन लोग ने कैसा पुलिस फोर्स को बुला के उनको अंदर करवा दी।
हाँ। हम्म। हम्म।
और शहबाज का नाम ले रहे हो, शहबाज तो हम जानते नहीं शहबाज कौन है करके, कौन है किधर का है।
अच्छा,
और बाकी जो पब्लिक लोग सब आए थे वो भी एरिया की पब्लिक नहीं थी, सब बाहर की पब्लिक थी जो धंधा लगाती थी उधर। उसके वजह से
ऐसा ऐसा बात सामने आ रहा है कि लोगों ने वहाँ घेर के जो है पुलिस को पत्थर मारे थे, फेंके,
नहीं कुछ भी नहीं हुआ। पत्थर मारे तो एक भी निशान बता दे वो, कि एक भी पत्थर के निशान बता दे, कुछ पत्थर है तो गाड़ी की चाबी काहे के लिए फेंकेंगे उन लोग, काहे के लिए फेंकेंगे गाड़ी की चाबी?
गाड़ी की चाबी फेंक दिए थे।
जो झगड़ा हुआ तो वो तो बाहर के लोग थे, हम लोग तो एरिया वाले थे भी नहीं।
तो ये जो बच्चा है, अच्छा ये जो है इसका दानिश जिसका नाम है, तो इसको किसने मारा था?
हाँ, इसको दो पुलिस वाले थे बाइक पे, नाम तो याद देखे नहीं थे हम लोग ने, दो पुलिस वाले थे, एक जो पीछे आगे जो बैठा था ना उसने ही मारा था। तो उसकी बहन उससे बात करने गई तो उसमें गर्मा गर्मी में जो भी मुंह से गलत वर्ड निकला रहेगा उसके लिए हम लोग सॉरी बोलते, लेकिन कैसा अभी उठा के वो बच्चा गोद में उसकी माँ को उठा के ऐसा लेके आएंगे तो इसको कौन संभालेगा, फिर दूध कौन पिलाएंगे?
तो पुलिस लाई इनकी बहन को, दानिश के बहन को पुलिस लाई।
बस हाँ लाई है और बच्चे को अंदर रखी हुई है।
अच्छा, जो बच्चा आप गोद में लिए किसका है ये?
ये मेरा ही बच्चा है, उसका ही है, जिसको लाई है वो उसका ही बच्चा है।
अच्छा, यानी दानिश की बहन आपकी वाइफ है क्या?
अब हाँ, मेरी वाइफ है।
अच्छा, अभी ये कितने महीने का बच्चा है?
ये अभी 4 महीने का, 3 से 4 महीना।
और इस बच्चे की माँ को पुलिस लेके आई है।
हाँ, पुलिस लेके आई, अंदर ही है।
तो पुलिस से क्या बहस हो गई थी उनकी?
पुलिस से वही बोले थे कि वो हैंडीकैप बच्चा उसको आपने क्यों मारा करके, तो वो बोलते हम क्या मतलब वो तो मूवमेंट जो जैसा था क्या गर्मा गर्मी में जो भी वर्ड निकला है, अब तो उसके वजह से तो हम लोग को ही जिम्मेदार ठहराएंगे ना, पुलिस वाले तो अपनी सफाई में निकल जाएंगे।
हाँ।
इसके वजह से उन लोगों को उसको उठा के लेके आ गई। और वो सिंगल लेडी बोलेंगी क्योंकि हैंडीकैप भाई, अभी कोई भी हैंडीकैप को किसको राइट्स तो दिया नहीं है मारने के लिए, ना बच्चे लोगों को किसी को राइट्स दिया, ना उसका माँ है ना बाप है, कोई भी नहीं।
अम्मी भी नहीं है उसकी, अम्मी अब्बा नहीं है, इंतकाल हो गए।
हम लोग ही जो बड़े हैं हम लोग ही उसको संभाल ले।
यतीम बच्चा है वो, उसका कोई नहीं है, यतीम बच्चा है।
अच्छा, ये दानिश आपके घर पे ही रहता है?
तो हाँ, हम लोग के साथ में रहता, हमारा साला है वो।
साला है उसका, साला है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।